हेलो, मैं Diwakar Kumar, ARYA BIOLOGY classes Bhagalpur से। आ, दो दिन हिंदी माध्यम के बच्चों के लिए वीडियो नहीं बन पाया था यहाँ नेटवर्क के कारण, चूँकि थोड़ा मौसम ख़राब होने की वजह से। तो आज जो मैं ACQUIRED IMMUNITY, उपार्जित प्रतिरक्षा, जो कि इसके पहले हम लोग इम्यूनिटी के बारे में यानी कि प्रतिरक्षा के बारे में और उसके प्रकार के बारे में हम लोगों ने अध्ययन किया था, और अब प्रतिरक्षा का दूसरा प्रकार उपार्जित प्रतिरक्षा के बारे में विस्तार रूप से हम लोग अध्ययन करेंगे। तो आप जानते हो कि प्रतिरक्षा क्या है। तो प्रतिरक्षा का मतलब होता है कि शरीर जो बाहरी चीज़ों से शरीर जो बाहरी चीज़ों से रक्षा करता है, जैसे कोई बैक्टीरिया हो, वायरस हो या कवक हो, फंगी जिसे कहते हैं आप। तो हमारे अंदर एक सिस्टम है जिसको हम लोग इम्यून सिस्टम कहते हैं, प्रतिरक्षा तंत्र। वह प्रतिरक्षा तंत्र बाहरी चीज़ों से क्या करता है, हमें बचाता है या उससे लड़ता है। तो एक तो मैंने बताया था कि एक ऐसा प्रतिरक्षा जो जन्म के साथ है, जिसको सहज प्रतिरक्षा हम लोगों ने कहा था, लेकिन आज नाम से स्पष्ट है उपार्जित प्रतिरक्षा। उपार्जित का मतलब क्या है, जो हम अपने जीवन में उपार्जन किए हैं। उपार्जन मतलब जो हमने पाया है। वही बात है यहाँ पर स्पष्ट हमने कहा है कि उपार्जित प्रतिरक्षा हम उसे कहते हैं जो उपार्जित प्रतिरक्षा जन्म के बाद प्राप्त होता है। जैसे जैसे आप वातावरण में रहेंगे, विभिन्न प्रकार के बैक्टीरिया हो, वायरस हो, अन्य चीज़ जो आपके सामने मिलते जाएंगे, आपके शरीर में प्रवेश करेंगे, उसके विरुद्ध क्या करता है, हमारे अंदर सिस्टम में तैयार हो जाता है लड़ने के लिए। उसको कहते हैं क्या, उपार्जित प्रतिरक्षा, यानी जो प्रतिरक्षा करने का ताकत हमको जन्म के बाद मिलता है। ठीक है, कहता उपार्जित प्रतिरक्षा क्या है, रोगजनक विशिष्ट होता है। इसको आप जरूर दिमाग में रखेंगे। रोगजनक विशिष्ट का मतलब क्या है कि जैसे किसी व्यक्ति के अंदर किसी खास बैक्टीरिया से लड़ने की अगर क्षमता हो तो उसी बैक्टीरिया से लड़ेगा, दूसरे बैक्टीरिया से नहीं लड़ेगा। यानी कि क्या है, जो रोगजनक है उससे विशिष्ट है, यानी उससे क्या स्पेसिफिक है।
तो यह पूछा जाता है। जबकि सहज प्रतिरक्षा में आपने क्या देखा था? सहज प्रतिरक्षा में आपने देखा था कि वह विशिष्ट नहीं होता है, वो सबके लिए होता है, यानी नॉन स्पेसिफिक होता है, गैर विशिष्ट मैंने कहा था हिंदी में। जबकि उपार्जित प्रतिरक्षा क्या है? रोगजनक विशिष्ट होता है, यानी किसी एक के लिए अगर वो लड़ने का क्षमता है तो वह उसी के लिए लड़ेगा, दूसरे के लिए नहीं। अब कहता है कि ये ऐसा कैसे संभव है, किसी और के लिए नहीं लड़ता है, सिर्फ एक के लिए लड़ता है। तो एक कॉन्सेप्ट बनाने का कोशिश कीजिए कि उपार्जित प्रतिरक्षा में, ठीक है, उपार्जित प्रतिरक्षा में होता क्या है, स्मृति पे आधारित है। मैंने बोला था कि विशिष्ट होता है, विशिष्ट मतलब कि किसी एक के लिए होगा तो उसी के लिए हाँ लड़ने का ताकत होगा, यानी कि उसी बैक्टीरिया को शरीर से बाहर निकालेगा या उससे लड़ेगा। तो कहता है कैसे पता चलता है कि हम इसी बैक्टीरिया से लड़ेंगे, तो मेमोरी पर है। एक छोटा सा बात हम आपको बोल दें कि किसी व्यक्ति से अगर आप मिले हैं और पाँच साल के बाद अगर फिर से आपको उसी व्यक्ति से मुलाकात होता है, तो पहली मुलाकात में क्या होता है, आपका बहुत ज़्यादा जान पहचान नहीं होता है, हाय हेलो होता है। फिर जब पाँच साल के बाद आप मिलते हो तो आपका स्मृति में रहता है इस व्यक्ति से हमने मिला है। उस व्यक्ति से जैसे आप मिलते हैं तो आपका बोलचाल क्या होता है, फास्ट हो जाता है उससे पूरा, मतलब कि हाल चाल पूरा कि कहाँ से हैं, कैसे हैं, कैसे आए आप, कैसे हैं यहाँ पर, कैसे आप यहाँ पर आ गए। उसी तरह यहाँ पर है कि मेमोरी बेस्ड है तब विशिष्ट होता है। कैसे भाई? जब पहली बार, क्या मैंने बोला, जब पहली बार किसी रोगजनक का सामना होता है शरीर में तो एक अनु अनुक्रिया होता है, यानी कि ये अनुक्रिया क्या कहलाता है, प्राइमरी अनुक्रिया, यानी प्राइमरी रिस्पांस कहलाता है। लेकिन यह क्या होता है, निम्न तीव्रता का होता है। और जब उसी रोगजनक जो पहला मिला था दूसरी बार शरीर में सामना होता है तो इसको क्या कहते हैं, द्वितीयक अनुक्रिया होता है। और यह क्या होता है, उच्च तीव्र तीव्रता का होता है। उच्च तीव्रता का होता है तो इसलिए लड़ने का ताकत क्या होता है, उससे ज़्यादा होता है शरीर में। ठीक है, ठीक है, एक एग्जाम्पल से फिर मैं आपको कोशिश करता हूँ समझाने का। ठीक है, देखिए रफ मैं कर दे रहा हूँ तब आपको समझ में आएगा। छाया बन जा रहा है तो थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा रफ कर दे रहा हूँ कि मैंने क्या बोला, जैसे कि ये आपके या मेरे शरीर में अंदर कोई बैक्टीरिया गया, चाहे खाना के ज़रिए जाए या मान लीजिए जख्म हो गया उसके ज़रिए गया, तो पहली बार जो ये हमारा तंत्र है जिसमें हमको क्या है, एक लड़ने का तंत्र है जिसको आप कहते हो क्या, प्रतिरक्षा तंत्र। इसमें पहचाना बैक्टीरिया को, बैक्टीरिया को जब आया तो उसको जाना, माना ए बैक्टीरिया, उसको जैसे अंदर गया तो पूरा सिस्टम क्या जाना कि ए बैक्टीरिया कोई आया है, इसको क्या करना है हमको, इसको हमको क्या करना है, मारना है। तो ये पहली बार जो मुलाकात हुआ ये प्राथमिक अनुक्रिया हुआ। इससे लड़ने का क्या हुआ, स्पीड कम होता है। और जब इससे लड़ने का पूरा स्थिति तैयार कर लेता है, जब इसको मार लेता है, हम्म, तो फिर यही बैक्टीरिया दो महीना या तीन महीना या साल भर के बाद फिर बॉडी में आता है, खाना के जरिए या फिर जख्म के जरिए अंदर में। तो इसको पहले से, चूँकि बॉडी में पहले से इससे मुलाकात हो चुका है, तो फिर जब दोबारा आया तो शरीर में इससे जो अनुक्रिया करता है इसको मारने के, इसको क्या कहते हैं, द्वितीयक अनुक्रिया। यानी मेमोरी है, स्मृति है कि तुम आए थे कभी, हम तुमको देखे हैं कभी, तो सब सामान तुम्हारे लिए क्या है, पहले से मेरे शरीर में तैयार है मारने के लिए। तो यह अनुक्रिया क्या हुआ, द्वितीयक अनुक्रिया हुआ। और यह क्या होता है, तीव्र होता है, इसलिए तुरंत इसको मार के क्या किया जाता है, भगा दिया जाता है। तो मैंने क्या बोला था, ये क्या है आपका उपार्जित प्रतिक्रिया है, जो किस पर आधारित है, स्मृति पर, कि ये पहले आया था फिर इसको मार के जल्द भगाना है। फिर कोई बी बैक्टीरिया आएगा तो ये काम नहीं करेगा, बी के लिए फिर प्रथम अनुक्रिया होगा, और फिर जब दूसरी बार कोई बी या बैक्टीरिया आएगा तो उसका द्वितीय अनु द्वितीय क्या होगा, अनुक्रिया होगा। ये आपको समझना होगा तभी कॉन्सेप्ट बनेगा, ठीक है। तो चलिए आपको ये रफ मैंने कर दिया। फिर आप आ जाइए यहाँ पर कि क्या मैंने बोला, जब मैं उस जब बॉडी में उसी रोगजनक से सामना होता है तो क्या होता है, द्वितीयक अनुक्रिया होता है। इसको क्या कहते हैं, तीव्रता क्या होता है, लड़ने का तीव्र होता है। ये आप समझे, इसीलिए कहा जाता है उपार्जित प्रतिरक्षा क्या है, रोगजनक विशिष्ट होता है, यानी जो आया था उसी के लिए। चलिए फिर यहाँ पर आ जाइए आप, चाहे <coughs> सॉरी कहता है चाहे आपका प्राथमिक अनुक्रिया हो जो पहली बार हुआ था मुठभेड़, चाहे द्वितीयक अनुक्रिया जो दूसरी बार मुठभेड़ उसी से हुआ था, या दो प्रकार के लसिकाणुओं के द्वारा होता है। तो लसिकाणु क्या हुआ, कुछ नहीं, जिसको अंग्रेजी में हम लोग लिम्फोसाइट कहते हैं, या एक प्रकार का क्या है आपका कोशिका है, यानी सेल है। क्या है ये, कोशिका है, ठीक ना, जो प्राथमिक अनुक्रिया में भी मदद करता है, द्वितीयक अनुक्रिया में मदद करता है। तो ये क्या है सुनिए, ये है बी लिम्फोसाइट, बी लसिकाणु कहते हैं हिंदी में, या टी लिम्फोसाइट, टी लसिकाणु कहते हैं। चलिए आप आइए, ये दोनों करता क्या है। तो कहता है कि बी लिम्फोसाइट जो है ना, शरीर में क्या कहना मैंने कहा, बी लिम्फोसाइट जो है शरीर में, ये क्या करता है, Antibody उत्पन्न करता है। ये Antibody क्या है, तो हिंदी में कहते हैं, आपका हिंदी में भी नाम Antibody ही प्रचलित है, बहुत शुद्ध आप बोलना चाहोगे तो प्रोटीन प्रतिरक्षी कहते हैं, नाम ही है, प्रोटीन है ये, लेकिन प्रतिरक्षी है, यानी एक ऐसा एक मॉलिक्यूल है, अणु है, जो बाहरी चीज़ों जैसे बैक्टीरिया हो, वायरस हो, कोई भी आए तो उसको क्या करता है, इसको मारने का क्षमता रखता है, इसलिए इसको कहते हैं प्रोटीन प्रतिरक्षी, जिसको अंग्रेजी में Antibody कहते हैं। Antibody ऐसे भी प्रचलित है, आप अभी भी सुनते हैं जिसका अंदर Antibody बहुत ज़्यादा बन रहा है तो उसका बॉडी क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रतिरक्षा करने का क्षमता रखता है। तो करता है कौन करता है Antibody प्रोड्यूस करता है, तो मैंने बोला वही बी लसिकाणु या फिर कौन, बी लिम्फोसाइट। यह क्या करता है Antibody, रोगजनक, यानी कौन है रोगजनक, जो बाहर से बैक्टीरिया आया, जिसको एंटीजन भी कहते हैं, यानी पैथोजन भी कहते हैं अंग्रेजी में, एंटीजन कहते हैं, जैसे बैक्टीरिया हुआ, वायरस हुआ, कवक हुआ, कोई भी हो सकता है रोगजनक, उससे लड़ता है और उसको मार गिराता है। तो बी लिम्फोसाइट का आपने जाना। अब आप बोलो कि टी लिम्फोसाइट का क्या काम है, तो कहता है टी लिम्फोसाइट का Antibody उत्पन्न नहीं करता है, यानी बी लिम्फोसाइट Antibody उत्पन्न करता था, ये क्या करता है, Antibody उत्पन्न नहीं करता है, लेकिन बी लिम्फोसाइट को क्या करता है, Antibody उत्पन्न करने में मदद करता है। इस चीज़ को आप जानो। तो आप यहाँ पर यहाँ पर देखा आपने कि बी लिम्फोसाइट Antibody बनाता है, जबकि टी लिम्फोसाइट Antibody नहीं बनाता है। बी लिम्फोसाइट को मदद करता है कि तुम Antibody बनाओ, और तरह से भी मदद करता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक चीज़ जानो कि मैंने बोला, नोट करके लिखा, कभी पूछा गया है, आपका बिहार बोर्ड में पूछा गया है, आपका नीट में पूछा गया है कि Antibody है क्या। तो जनरल भाषा में तो लोग कह देते हैं कि यहाँ मैंने बोला था प्रोटीन प्रतिरक्षी, तो लोग ने कह दिया प्रोटीन होता है, लेकिन शुद्ध बात तो यह है कि यह ग्लाइकोप्रोटीन है। तो आप दोनों बात बोल सकते हो कि Antibody एक प्रकार का प्रोटीन है या ग्लाइकोप्रोटीन है। तुम बोलो इस दोनों में अंतर क्या है सर? तो याद रखिएगा, प्रोटीन सिर्फ प्योर प्रोटीन होता है, जबकि प्रोटीन में अगर कोई कार्बोहाइड्रेट का टुकड़ा जुट जाए उसको कहते हैं क्या, ग्लाइकोप्रोटीन। तो शुद्ध बात तो यह है कि Antibody एक प्रकार का ग्लाइकोप्रोटीन है, ठीक है, लेकिन जनरल भाषा में लोग प्रोटीन बोल के निकल जाता है क्योंकि यह प्रोटीन प्रतिरक्षी कहलाता है, ठीक है। यह पूछा गया इसलिए मैंने नोट में करके लिख दिया, ठीक है। अब कहता है उपार्जित प्रतिरक्षी जो है ना कितने प्रकार से होता है, उपार्जित उपार्जित जो प्रतिरक्षा है, प्रतिरक्षी कितने प्रकार से होता है, तो कहता है यह दो प्रकार से होता है। एक तो Antibody बनाया था, Antibody मध्यस्थता करेगा यानी Antibody ही मारेगा, तो इसको कहते हैं हम लोग ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स। तो तुम बोलोगे ह्यूमरल क्या है, तो ह्यूमरल का मतलब होता है कि तरल, तरल प्रतिरक्षा अनुक्रिया, क्योंकि जो Antibody बनाता है कौन, बी लिम्फोसाइट, ये किसमें मौजूद रहता है, हम लोग के ब्लड में या फिर लिम्फ में, तो कह सकते हो कि ये तरल है। ब्लड क्या है, तरल है, तो इसको कहते हैं तरल प्रतिरक्षा अनुक्रिया। यह अनुक्रिया कहाँ करता है, तरल में रह करके।
और जबकि एक जो यहाँ पर टी लिम्फोसाइट था, देखो यह डायरेक्ट सेल जो है ना, सेल मेडिएट करता है, यानी कि सेल भाग लेगा, कोई Antibody नहीं मारेगा, सेल। तो इसको कहते हैं क्या, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं सी एम आई, सी से सेल, एम से मेडिएटेड और आई से इम्यूनिटी, ठीक है। सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी, इसको कहते हैं क्या, कोशिका मध्य माध्यित प्रतिरक्षा, यानी इसमें Antibody काम नहीं करेगा, कौन करेगा, कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा, ठीक है। कहता है ये कोशिका माध्यित प्रतिरक्षा में कौन काम करता है, टी लसीकाणु, ये जो मैंने बोला था टी लिम्फोसाइट, यही मेन जो है ना मध्यस्थता का काम करता है। और जबकि Antibody में कौन किया था, ये बी लिम्फोसाइट Antibody बनाता था, इसलिए कहते थे Antibody मध्यस्थता। जबकि यहाँ सेल मेडिएटेड है, सेल के द्वारा मारा जाएगा, तो ये कौन है, टी लसीकाणु सी एम आई, यानी कि सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी का क्या है, मध्यस्थता करता है। मध्यस्थता का मतलब वही बीच में रहता है, वही काम करवाता है, ठीक है। तो ये दो तरह से क्या करता है आपका उपार्जित प्रतिरक्षा, ठीक है। चलिए, स्टैंड नहीं है, हाथ से पकड़ा हूँ, थोड़ा सा हिल रहा है लेकिन मैं फोकस कर दे रहा हूँ, तो आप देख लो, ठीक है। और लिखने में परेशानी हो तो आप वीडियो को पॉज कर दें, इसके बाद लिखें। और बहुत स्टूडेंट बोलते हैं रोज़ वीडियो बनाएं, तो बनाता तो हूँ लेकिन नेटवर्क के कारण मैं आ, अपलोड नहीं कर पाता हूँ। थोड़ा सा मौसम दो दिन से ख़राब था इसलिए अपलोड नहीं हो पाया। तो अब आप आइए, ये आपको लॉन्ग क्वेश्चन पूछता है, Antibody क्या है, Antibody का संरचना बनावे, ये पूछा है, शायद सत्रह में क्वेश्चन पूछा है, बिहार बोर्ड में भी, सीबीएसई बोर्ड में तो पूछा ही जाता है, और ऑब्जेक्टिव तो इससे बहुत बनते हैं। अब देखिए कि मैंने बोला कि Antibody क्या है, तो ये Antibody को शॉर्ट में ए बी बोलते हैं। कहता है कौन प्रोड्यूस करता है, कौन उत्पन्न करता है, तो अभी थोड़ा देर पहले मैंने मैंने कहा था कि यह शरीर में बी लिम्फोसाइट हाँ के द्वारा उत्पन्न किया जाता है। तो बी लिम्फोसाइट का दूसरा नाम है, जिसको हिंदी में आप कहते थे बी लसिकाणु, जिसका हिंद दूसरा नाम है प्लाज्मा सेल भी कहा जाता है। बहुत सारे बुक में लिखते हैं प्लाज्मा सेल के द्वारा उत्पन्न होता है। Antibody का एक ग्लाइकोप्रोटीन है जो पहले बोला था, जो जनरल भाषा में प्रोटीन कहते हैं, लेकिन एक नाम दिया गया है इसको स्पेशल, इसको बायोलॉजी में इम्यूनोग्लोब्यूलिन। क्या नाम दिया गया है Antibody का? इम्यूनोग्लोब्यूलिन। हिंदी में भी लिखता तो मैं यही लिखता, इम्यूनोग्लोब्यूलिन। तो इसको शॉर्ट में कहता आई से इम्यूनो और जी से ग्लोब्यूलिन, आई जी, आई बड़ा लिखा जाता है, जी छोटा। तो आप आई जी बोलो या ए बी बोलो, दोनों बात क्या है, एक ही है। ए बी मतलब Antibody, आई जी मतलब इम्यूनोग्लोब्यूलिन, दोनों नाम एक ही है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन मत कंफ्यूजन मत करना तुम लोग, और जान लो। तो दो चीज़ मैंने बताया कि Antibody क्या है। तो Antibody क्या है, एक प्रकार का प्रोटीन है जो पहले में बताया था, एक प्रकार का ग्लाइकोप्रोटीन है जो किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है, बी लिम्फोसाइट को द्वारा, जिसका दूसरा नाम है बाबू प्लाज्मा सेल्स, ठीक है। अब आप आ जाओ आगे, कि Antibody के पास क्या होता है, क्या है संरचना, कैसे वो किसी बाहरी चीज़ों जो आता है, जैसे बैक्टीरिया हो, वायरस हो, कोई भी आता है, कैसे मारता है। तो आप यहाँ पर देखो, पहली बात Antibody के पास दो चेन होता है। चेन का मतलब प्रोटीन तो कोई भी श्रृंखला से बना होता है, जो आप एलेवेंथ में भी पढ़े हो कि प्रोटीन कोई भी होता है, वो प्रोटीन जो श्रृंखला से बना होता है वह श्रृंखला किससे बनाता है, तो एमिनो अम्ल से। इसका मतलब ये एमिनो अम्ल का श्रृंखला से बना होता है, लेकिन इसके पास चार एमिनो अम्ल का श्रृंखला होता है। दो हैवी होता है बड़ी श्रृंखला और दो लघु श्रृंखला होता है। तो टोटल कितने हुए, Antibody के पास दो हैवी चैन यानी दो बड़ी श्रृंखला हुआ तथा दो लाइट चैन यानी दो लघु श्रृंखला हुआ, तो टोटल कितना हुआ, चार। इसको शॉर्ट में बोला जाता है H two L two. H two L two का मतलब दो हैवी यानी दो बड़ा श्रृंखला, एल टू का मतलब दो लाइट। इसको Antibody कहा जाता है कि इसका संरचना कैसा होता है, तो एच टू एल टू के रूप में होता है, ठीक है, यानी कि दो हैवी चैन और दो लाइट चैन, ठीक है। अब कहा जाता है कि Antibody एक ही प्रकार का होता है, बहुत प्रकार का होता है, कहता तो है इसका बहुत प्रकार है और सच में होता भी है। तो पांच प्रकार का Antibody को बांटा गया है। कितने प्रकार में? पांच प्रकार में। आप Antibody ए बोलो, Antibody डी बोलो, Antibody ई बोलो, Antibody जी, Antibody एम बोलो। या Antibody का दूसरा नाम मैंने बोला था इम्यूनोग्लोबुलिन, तो आप शॉर्ट में क्या बोल सकते हो, आईजीए। आईजी का मतलब इम्यूनोग्लोबुलिन, आईजीए यानी antibody A, IgD antibody D, वही हुआ। तो आईजीई इसको शॉर्ट में बोला जाता है। आपको ट्रिक याद रखना, एडेज्म, जो अंग्रेजी का लेटर आप याद करते हो ना ए बी सी डी, तो वही एडेज्म सब बड़ी में लिखा जाता है, ए डी सब, तो एडेज्म। यही पांच प्रकार का आपको जो है ना Antibody जानना है। <clears throat> ये पांच प्रकार का Antibody होता है, ए डी जी एम एडेज्म, इसको I G A, I G D, I G E, I G G और आई जी एम बोला। अब आप इतना जाना, क्या जाना, तो मैंने कहा कि Antibody जो होते हैं उसके पास दो हैवी चैन, दो लाइट चैन होता है, जिसको एच टू एल टू के रूप में लिखा जाता है। किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है, तो ये तो आपको पूछता है, बिहार बोर्ड में पूछा है, दो तीन बार चार बार पूछा है। तो आपको मैं बता दूं, बी लिम्फोसाइट के द्वारा, प्लाज्मा सेल्स के द्वारा। जैसे ही क्वेश्चन बैंक बनाओगे आपको मिल जाएगा ये सवाल, ठीक है। अब कहता है भाई ये तो आपका सवाल पूछा है, क्या पूछा है कि स्ट्रक्चर ऑफ Antibody कैसा होता है। तो Antibody का स्ट्रक्चर बनाने देता है, पाँच नंबर का सवाल है ये। और आप आइए देखते हैं Antibody का स्ट्रक्चर कैसे बना है, इसका तो रफ भी आपको करके मैं बताऊंगा। तो देखिए, आपका थोड़ा और फोकस कर देता हूँ बीच बीच में, क्योंकि जब ऊपर नीचे होता है मोबाइल तो फोकस जो है इसका थोड़ा घटता बढ़ता है, धुंधला ना दिखाई दे। और आइए, तो स्ट्रक्चर ऑफ Antibody क्या है, Antibody का संरचना, जिसको Antibody को आपने क्या बोला था, प्रोटीन प्रतिरक्षी का संरचना, क्योंकि Antibody का शुद्ध हिंदी होता है प्रोटीन प्रतिरक्षी।
तो आप Antibody ऐसे ही लिखोगे, आपका सब एग्जाम चाहे बिहार हो चाहे जो भी बोर्ड हो, जो कि अगर हिंदी में पूछता है तो Antibody ऐसा ही लिखा जाता है, प्रोटीन प्रतिरक्षी कोई नहीं लिखता है। लेकिन मैं आपको जानने के लिए कि आप अच्छी तरह जानो कि इसका हिंदी क्या होता है, तो मैंने प्रोटीन प्रतिरक्षी पीछे लिख दिया था, ठीक है। Antibody का संरचना कहता है, पहली बात तो Antibody के पास कितने होते हैं चैन, बोला था चार, दो हैवी चैन और दो light chain, S two L two होता है, चार श्रृंखला होता है। लेकिन ये चारों श्रृंखला ऐसा संरचना बनाता है कि वाई के जैसा दिखता है। आप तो वाई का संरचना जानते हो ना बाबा, वाई तो आप जानते होगे कि क्या आप बात करते हो, आप वाई जानते होंगे जरूर, ए बी सी डी का वाई नहीं जानते हो ऐसा, ये इसी तरह वाई का तरह दिखता है। तो आपको मैं बताता हूँ। और इसका वेट जो होता है ना, लगभग माना जाता है कि 150 किलो डाल्टन है। तो आपको हो गया पांच प्रकार का Antibody, सबका यही होता है। मैंने बोला एक एवरेज, किसी का ज़्यादा किसी का कम होता है, एक एवरेज 150 किलो डाल्टन होता है। किसी बंदे को अगर ये लगे कि डाल्टन क्या है भाई, तो मैं पहले बता दूं कि वन डाल्टन बराबर होता है वन हाइड्रोजन के मास के बराबर। तो समझिए कितना हुआ कि 150 किलो डाल्टन। तो किलो का मतलब क्या हो गया भाई, इसके बदला 1000 से गुना हो जाता है, हाँ, डाल्टन। एक डाल्टन बराबर कितना हुआ, वन हाइड्रोजन के मास के बराबर, तो कितना हो गया, ऐसे आप लिख सकते हो, ये हो गया इतना हाइड्रोजन डाल्टन के बराबर, नहीं, ठीक है। क्योंकि डाल्टन तो जानते हो ना, डाल्टन परमाणु को जिसके बारे में बताया था, परमाणु अविभाज्य है, उन्हीं के डाल्टन के नाम के, उन्हीं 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 के अनुसार उनका जो है ना, उन्हीं के नाम के अनुसार इनका यूनिट दिया गया, जिसे न्यूटन बोलते हो फोर्स का, क्या नहीं बोलते हो फोर्स का, टेन न्यूटन, ठीक है, न्यूटन के नाम से फोर्स का यूनिट पड़ा है। इसी तरह एटॉमिक वेट का जो है ना, मॉलिक्यूलर वेट जो है BIOLOGY में लिखा जाता है डाल्टन। एक डाल्टन बराबर कितना होता है, वन हाइड्रोजन मास के बराबर। तो वन हाइड्रोजन का मास आप जानते हो one point zero zero eight, यही ना होता है जी, ठीक है। तो इतना तो आपको एक एवरेज बताया इतना डाल्टन होता है जानकारी के लिए, ठीक है। तो चलिए अब Antibody का संरचना जो है ना, आपको मैं इस बार में बताता हूँ, देखो कैसा है। एन सी ई आर टी में भी दिया है, मैं भी बनाया है और मैं थोड़ा सा थोड़ा सा एन सी ई आर टी को और स्पष्ट कर दिया है, ठीक है। है देख, यहाँ पर देखो, थोड़ा सा और बड़ा कर दूँ, चलो अब अब दिखाई देगा आपको, ठीक है, समझ गए। और ये देखो बॉडी, आपका Antibody का संरचना थोड़ा सा ऐसे, ठीक है। अब देखो स्पष्ट देखा है Antibody संरचना। अब आप ऐसे बना नहीं पाओगे, मैं भले आपको यहाँ पर फोकस कर दे रहा हूँ, जब तक मैं रफ नहीं करूँगा तो आपको पता नहीं चलेगा। इसके बाद मैं समझाता हूँ, चूँकि ये पूछता भी है पाँच नंबर में और आपको जानना भी है संरचना कैसा होता है भाई। तो आप यहाँ पर आ जाओ, पहले मैं एक रफ कॉपी लेता हूँ, थोड़ा देखना, बोर्ड तो मेरे पास अवेलेबल है नहीं, आप लोग भी सोचोगे सर कि आप लाइव क्लास नहीं देते हैं, क्या करें, एक तो नेटवर्क नहीं है, इसके बाद आपका स्टैंड भी नहीं है। चलो देखो, एक चैन जो है ना, मैंने बोला चार चैन होता है। देखो दो चैन होता है हैवी, हैवी मतलब बड़ा चैन, और ये चैन जो होता है ना, यहाँ से यहाँ तक एक चैन हुआ, यहाँ से यहाँ एक चैन हुआ, दो चैन हुआ बड़ा। और ये चैन जो एमिनो अम्ल का बना होता है, तो एमिनो अम्ल का सब श्रृंखला ऐसे ऐसे करके जुटता होगा तो इतना बड़ा बनाता होगा। तो एक तरफ एन टर्मिनल होता है, एन टर्मिनल का मतलब एन एच टू होता है, एक तरफ सी ओ एच होता है। कहो, कहोगे तुम क्यों? तो चलो थोड़ा बता दूं। एमिनो एसिड, एमिनो एसिड जो होता है ना, तो एक एमिनो एसिड का एक सिरा होता है एन एच टू, दूसरा सिरा होता है सी ओ एच। तो जब जुटते जाएगा रास्ता, ये चैन बनाएगा तो एक तरफ एन एच टू रह जाएगा, एक तरफ क्या रह जाएगा, सी ओ एच। तो कहीं कहीं क्या लिखा रहता है, इसी को शॉर्ट में एन लिखा रहता है, समझना एन एच टू है और यहाँ पे सी लिखा रहता है। तो ये कितना चैन हुआ, एक हैवी चैन हुआ है ना, और ये भी एक हैवी चैन हुआ, देख लो, तो दो हैवी चैन हुआ। और मैंने बोला था कितना श्रृंखला होता है चैन, चार श्रृंखला, दो हैवी और दो क्या होता है आपका लघु, इसको कहते हैं कि शॉर्ट श्रृंखला। तो ये शॉर्ट श्रृंखला इतना दूर होता है, देख लो ए यहाँ पर ऐसे कितना श्रृंखला हुआ, एक दो और तीन चार, चार श्रृंखला हुआ, दो ठो हैवी हुआ तो एच टू और दो ठो शॉर्ट हुआ तो एल टू। अब ये आपस में जुड़े रहते हैं ऐसे सल्फाइड बॉन्ड के द्वारा, ऐसे ऐसे एक एस ऐसे सल्फाइड बॉन्ड। तो बुक में क्या दिखा हुआ है, जब आपस में भी सल्फाइड बॉन्ड ऐसे ऐसे रहता है तो ऐसे ऐसे करके दिखाता है, ऐसे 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 करके दिखा देता है, समझ जाता है वो सल्फाइड बॉन्ड है। यानी कि एस की जगह क्या देता है, बिंदा दे देता है ऐसे। एनसीईआरटी में यही किया है। तो यहाँ पर देखो मैंने यहाँ पर भी ऐसे करके दिया, आपस में भी जुड़ा रहता है, इस दोनों के बीच में रहता है, यहाँ पर दो बिंदा यहाँ पर जुटा हुआ है, यहाँ पर भी जुटा रहता है, आपस में भी जुटे रहते हैं। यहाँ पर एक दूसरे को कैसे जुटा रहता है, वही डाई डाइसल्फाइड बॉन्ड का यहाँ दो तीन दिखा दिया जाता है, दो तीन चार बंधन रहते हैं। अपने आप में भी यहाँ डाइसल्फाइड बॉन्ड ऐसे है, मतलब यत्र तत्र इधर उधर रहता है, एक दूसरे में भी रहता है और अपने आप में रहता है। बस आपको यहाँ पर यह जाना कि चार श्रृंखला होता है, दो बड़ा श्रृंखला होता है और दो छोटा। कैसा दिखा जुट के वाई, और एक दूसरे से कैसा जुड़ा रहता है भाई, डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो डाइसल्फाइड बॉन्ड के बीच में दो ऐसे होते हैं, लेकिन इसको कॉम्प्लिकेटेड ना लगे तो इसको बिंदा से दिखाया जाता है दो, यानी कि समझ जाता है डाइसल्फाइड डाइसल्फाइड बॉन्ड है। अब इतना जानना है कि यहाँ का रीजन में यहाँ पर जो है ये वाला आधा जो होता है ना, चाहे ये हैवी का हो और चाहे ये क्या हो, ये छोटा वाला जिसको कहते हैं लघु श्रृंखला, ये परिवर्तनीय होता है। यानी कि यहाँ जो कलर किया इतना, यानी कि यहाँ से यहाँ तक क्या है, परिवर्तनीय है। परिवर्तनीय का मतलब ये चेंज होता है। क्योंकि मैंने बताया था कि Antibody का बहुत प्रकार होता है बाबू, तो उसमें चेंजेस कर जाता है। तो सभी Antibody तो एक ही जैसा नहीं होता है, थोड़ा सा तो अलग है, तो यहीं पर अलग होता है। इसी को कहते हैं कि यहाँ पर जो है अलग होता है ना, इसी में एक जगह होता है, इतना दूर में थोड़ा सा जगह होता है जो पूरा चेंजेस करते रहता है, सब अलग अलग होता है Antibody में।
और बाकी बात यहाँ से यहाँ तक क्या होता है, कांस्टेंट होता है, मतलब ये कभी चेंज नहीं करता, सब Antibody में एक ही जैसा होता है, जो मैंने सादा छोड़ा है, ठीक है, चाहे वो हैवी का हो चाहे वो क्या लाइट का हो, यानी हैवी का मतलब भारी श्रृंखला का हो चाहे लघु श्रृंखला का हो। आधा मैंने दोनों का क्या किया है कि कलर कर दिया, मतलब वो परिवर्तनीय होता है, सब में अलग अलग होता है। और उसमें भी कोई विशेष स्थान जो ऐसे ऐसे है, इसको कहते हैं क्या, यहीं पर कोई जो है ना, इसी Antibody का यहीं पर बैक्टीरिया या फिर कोई बाहर से जो आता है, जिसको एंटीजन भी कहते हैं, बैक्टीरिया हुआ वायरस हुआ जो भी, यहीं पर बैठता है और यहीं पर बैठ करके लड़ाई करता है और उसको मारता है Antibody, समझ गए। इसको कहते हैं क्या, antigen binding site. Antigen binding मतलब, एंटीजन मतलब वही बैक्टीरिया वायरस जो भी आया, जिसको कहते हैं एंटीजन बाइंडिंग साइट, यानी एंटीजन बंधने का स्थल। यहाँ पर निकल कितना एंटीजन बंधने का स्थल है, एक Antibody में दो, एक यहाँ एक यहाँ, समझ गए। यही स्ट्रक्चर आपका कैसा होता है, किसका होता है, Antibody का ये संरचना है, ठीक है। अब आ जाओ, रफ कर लिए तो देख लो। अब मैं यहाँ पर इस पर कॉपी पेन नहीं चलाऊंगा, बस इशारा करूंगा, समझना। एक देखो हैवी है, एक हैवी है, ठीक है, एक लघु यहाँ से यहाँ, एक लघु यहाँ, बीच में क्या होगा, डाइसल्फाइड बॉन्ड, डाइसल्फाइड बॉन्ड, चाहे हम पॉइंट से दिखाए हो, देखो एक दो या दोनों, ठीक है। और ये जो कलर कर दिया है रेड से, इसका मतलब ये रेड से जो कलर किया ये क्या है, ये है आपका परिवर्तन, परिवर्तनशील क्षेत्र, इन परिवर्तन किया जाता है, ठीक है, अलग अलग Antibody में अलग अलग होता है ये। और उसमें भी थोड़ा सा नुकीला बनाया है दोनों तरफ, इसका मतलब यहाँ पर क्या है, प्रतिजन बंद स्थल, मतलब एंटीजन बाइंडिंग साइट, यानी बाहर से जो भी बैक्टीरिया वायरस आएगा ना, यहीं पर बैठता है और इसी में बैठता है और रिएक्शन होता है, उसको मारता है। तो मैंने कितना श्रृंखला बताया भाई, दो बड़ी श्रृंखला, एक बड़ी श्रृंखला ये वाला, एक ये, और अंत में देखो दोनों में एन एन लिखा है, एक तरफ एन एच टू लिख के बताया, एक तरफ यहाँ सी ओ एच लिखाया और शॉर्ट में इसको सी बोलता है, ठीक है। क्योंकि एक छोर देखो, इसका भी एक छोर मैंने सी लिखाया, दूसरा छोर क्या लिखाया एन, इसका भी एक छोर एन और सी। चूंकि ये एमिनो अम्ल से जुड़ के बनाता है, तो अमीनो अम्ल जब जुड़ता है बहुत सारे, तो एक तरफ एन एक तरफ सी, ठीक है। तो यही आपका किसका स्ट्रक्चर है आपका, बताओ तो, Antibody का संरचना है, ठीक है। Antibody का संरचना आप ऐसे बना लोगे और समझ जाओगे कि कहाँ पर बैठता है बैक्टीरिया वायरस जो है बाहर से आता है तो वही प्रतिजन बंद स्थल पर यहीं पर बैठता है। सो हम लोग इसलिए कहते हैं प्रतिजन बंद स्थल क्योंकि बाहर से बैक्टीरिया वायरस जो भी आता है ना उसको प्रतिजन ही कहा जाता है। शरीर में कोई भी बाहरी चीज़ जो अंदर प्रवेश करता है उसको एंटीजन ही कहता है, ठीक है। चलिए यहाँ तक आपने सीखा Antibody का संरचना। अब थोड़ा नीट का अगर प्रिपरेशन करते हो, अगर आप नीट के बारे में या फिर क्योंकि आईआईटी तो होता नहीं है बायोलॉजी में, तो नीट का ही बोलेंगे हम, और या एग्रीकल्चर का, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा कभी कभी जो है ना Antibody के प्रकार से सवाल पूछता है, बिहार बोर्ड में नहीं पूछा जाता है। एक सवाल इसे बिहार बोर्ड में पूछा था आईजी के बारे में, यानी क्या Antibody जी के बारे में, तो उसके बारे में थोड़ा सा मैं जिक्र करके लिखा है। ये संरचना तो आप जान गए। अब देखिए कहता है ये जो एंटीजन जहाँ पर बाहर से बैक्टीरिया वायरस जहाँ बैठता है, किससे, एंटीजन बाइंडिंग साइट पर, यानी प्रतिजन बंद स्थल पर, कहता है इसी को कहते हैं एग्लूटिनेशन बायोलॉजी। नोट करके मैंने लिखा है कि यही एंटीजन यानी जो कहते हैं प्रतिजन, सॉरी प्रतिजन यानी एंटीजन Antibody के प्रतिजन प्रतिजन बंद स्थल पर बैठने की प्रक्रिया क्या करते हैं, एग्लूटिनेशन। क्योंकि यहाँ पर बैठेगा तब तो इसको मारेगा ये, ठीक है, रिएक्शन होने के बाद इसको कहते हैं क्या हम लोग, प्रतिजन बंद स्थल, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पर, कोई दिक्कत, इसको कहते हैं एग्लूटिनेशन। थोड़ा सा नॉलेज की एंटीजन यानी बाहर से आए हुए बैक्टीरिया, वायरस या कवक Antibody के जो बंद स्थल पर, प्रतिजन बंद स्थल पर बैठता है, इसी प्रक्रिया को एग्लूटिनेशन कहते हैं। तब जब बैठेगा तब जाके रिएक्शन करेगा, तब उसको मारेगा, ठीक है। अब आ जाओ, मैंने बोला था कि आपको मैं थोड़ा सा Antibody का प्रकार बताऊंगा, अगर आप आगे की तैयारी करते हो तो, चाहे हिंदी माध्यम के बच्चे हो तब फिर भी आगे आप कर सकते हो, क्योंकि आपका जो है बहुत सारे चांस रहते हैं नीट में, ठीक है। बहुत सारे चांस जब रहते हैं तो आप कभी भी सोचोगे कि हमको तैयारी करना है तो आप कर सकते हो। चलो आओ, थोड़ा सा नोट करके मैंने यहाँ पर भी लिख दिया, देख लो। Antibody के प्रकार के गुण, अरे सबका तो Antibody का वही काम है जो बाहर से जो आता है ना, क्या एंटीजन, जिसको आप क्या बोलते हो, बैक्टीरिया, वायरस, कवक यानी फंगी जो भी है, सब बाहर से जो भी चीज़ आते हैं उसको एंटीजन कहते हैं, ठीक ना। उससे लड़ता है, बस Antibody का यही काम है। लेकिन थोड़ा थोड़ा जानना चाहिए कि कैसा स्ट्रक्चर होता है भाई, सबका एक ही जैसा होता है, थोड़ा सा अलग होता है। तो कहता है हाँ, कोई कम पाया जाता है, कोई कभी अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो वही कहता है गुण। इसका संरचना है antibody A, antibody D, antibody G, antibody E, बोले थे ना एडेज्म, याद है ना एडेज्म, शॉर्ट में शॉर्ट ट्रिक याद रखना है। कितने प्रकार के Antibody होते हैं, पांच प्रकार नहीं बोलते हैं, antibody A, antibody D, antibody G, E, M, जिसको I G A, I G D, I G G, I G E, I G M. इसे सवाल आपका बिहार बोर्ड ने पूछा है। तो चलिए, संरचना कहता है ये डायमर है, ये मोनोमर है, ये मोनोमर है, मोनोमर है, ये पेंटामर है। तुम तो बोलोगे सर ये क्या है, याद रखिएगा ये जो है ना, देख लो, ये एक कहलाता है, एक अगर ऐसा ये है, दो हैवी और दो लाइट, इसको कहते हैं मोनोमर, मतलब एक।
हाँ, अगर यहाँ साथ दो जुटे तो इसको क्या कहते हैं? डायमर। तो कहता है ये सब क्या है? मोनोमर है, ये डायमर है, दो जुट के बना है। और ऐसा ऐसा पांच जुट के बना रहता है और उसी बंधन से जुटता है, किससे? डाइसल्फाइड बॉन्ड से ही अपने आप में। तो उसको क्या बोलते हैं? पेंटामर। उसको क्या बोलते हैं? पेंटामर। पेंटा मतलब पांच होता है, यानी पांच जुट के बना है वैसा। एक चीज तो जाना आप। चलो आप कहता है प्रतिशतता, यानी कि शरीर में सबसे ज़्यादा प्रतिशत किसका पाया जाता है, ये पूछा है। तो ये सवाल पूछा है तो आप ये भी देख सकते हो, ये 10 से 15% क्या होता है, एक मिनट फोकस कर दें कहीं तो, हाँ अब अब ठीक है। कितना भाई? 10 से 15% ये पाया जाता है, ये 0.2% मात्र है डी का। और जी का देखो 80% है, इसका तो सबसे कम 0.002%, 5 से 10% पूछा जाता है। सबसे अधिक कौन पाया जाता है तो पूछा गया है कौन, वही पूछा गया आईजीजी, देखते हो 80% सबसे ज़्यादा है। प्लेसेंटा को पार कौन करता है? तो प्लेसेंटा जानते हो ना, प्लेसेंटा जानता होगा, एक पाइप है, अगर मदर जो है ना, कोई माँ बनने वाली है, उसका जो फीटस है ना, बच्चे जो है ना, बच्चे और माँ के बीच में एक पाइप जुटा रहता है ताकि बच्चे को खाना पीना ब्लड के द्वारा पहुंचाया जाता है। तो कहता है इस पाइप को ही कहते हैं क्या? प्लेसेंटा। ठीक है, कहता है कि अगर खाना पीना पहुंचाने जाता है तो बच्चे में लड़ने का शक्ति कौन देता है, कौन Antibody? कहता है कौन क्रॉस करता है, तो कहता है एक ही करता है आईजीजी यानी Antibody जी। तो प्लेसेंटा को पार सभी करता है, बच्चे में सभी पहुंच जाते हैं, यानी प्लेसेंटा को पार करके बच्चे में सभी पहुंच, पहुंच जाते हैं जो माँ के अंदर है बच्चे। कहता है नहीं, सिर्फ कौन? आईजीजी। तो कौन कर सकता है प्लेसेंटा को पार? देखते हो एक सामने क्या लिखा है, नहीं पार कर सकता है, नहीं पार कर सकता है, सिर्फ एक आईजीजी, हाँ, बाकी बात नहीं नहीं। तो मतलब समझा कौन पार कर सकता है? कहेगा प्लेसेंटा को कौन पार करता है, कौन Antibody? तो Antibody जी। तो उसी तरह से यानी बच्चे में कौन, नवजात बच्चे जो हैं या फिर नवजात मतलब जो जन्म लिया है या बच्चे जो माँ के गर्भ में पल रहा है तो उसको कौन Antibody रक्षा करता होगा? यही आईजीजी, चूंकि वही क्रॉस करता है। ये तो सवाल सीधा है, समझने वाला है। विशेष कार्य सबका वही कार्य बाबू, एंटीजन से लड़ना। एंटीजन मतलब बाहरी चीज़ों से जो आता है, बैक्टीरिया, वायरस, कवक, फंगी जो भी है, ठीक है, उससे लड़ना। लेकिन थोड़ा विशेष कार्य इसलिए बता दिए कि एंटीजन से लड़ता ये भी करता है, इसका ठीक ढंग से पता नहीं, लेकिन जानो कि ये एंटीजन से ही लड़ता होगा। ये नवजात में क्या करता है? प्रतिरक्षा करता है। जो बच्चा जन्म लिया है तो उसमें तो तुरंत क्या करता है, Antibody नहीं बनता है, क्योंकि माँ में गर्भ में रहता है तो उसको कौन क्रॉस किया हुआ मिलता है आपका। और एक मिनट, थोड़ा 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 बहुत ज़्यादा बड़ा बन गया ना, हाँ, कौन करता है क्रॉस? थोड़ा सा मैं फोकस करना चाह बड़ा करने के लिए।
नवजात में प्रतिरक्षा कौन करेगा? तो जी, क्यों भाई? क्योंकि यही क्रॉस करता है, ठीक है ना। हाँ, नवजात जो जन्म लिया तो माँ में जब क्रॉस करता होगा तो जो बच्चे जन्म लिए तो उसमें तो यही पाया जाता होगा, ठीक है, और तो कोई क्रॉस करता ही नहीं था जब बच्चे माँ के गर्भ में था। और ये कहा जाता है, ये पूछा है नीट में भी कि कौन Antibody जब एलर्जी होता है, एलर्जी मतलब जैसे खुजली किसी को हुआ, किसी चीज़ को विशेष पानी या किसी से एलर्जी होता है आपके स्किन में, त्वचा पर रेसेस, रेसेस मतलब आप जो है नोचने लगते हो, आप जिससे खुजली होती है तो उस पर कुछ विशेष होता है तो रेसेस हो जाता है, लाल लाल दाग, तो उस समय एलर्जी होता है, नहीं विशेष से एलर्जी। तो एलर्जी के समय जो है ना, बाहर से जो चीज़ जाता है एलर्जी करता है आपके शरीर में, तो उससे भी लड़ता है ना Antibody. तो कहता है कौन Antibody लड़ता है? तो Antibody ई एलर्जिक सर। और एम जो है ये भी है एंटीजन से लड़ता है लेकिन विशेष स्थिति में, ठीक है। तो सबका काम वही है, लड़ना है, बस थोड़ा विशेष स्थिति को दर्शाया। और, और, और विशेष आप पढ़ सकते हो, लेकिन ये तो मैंने खुद आपको थोड़ा सा और डिटेल में बताया, जिक्र कर दिया और बताया भी। और चूँकि इससे जो आगे आप पढ़ना चाहोगे तो आप मेडिकल के क्षेत्र में जब चले जाओगे एमबीबीएस में तभी आप पढ़ोगे, या तो फिर जूलॉजी ऑनर्स करोगे तब, ठीक है। और इससे अधिक सवाल आपके नीट में नहीं आएंगे। और मैं इससे आ, जितना भी था Antibody उसको मैं डिटेल और अच्छी तरह से किया। अब आप Antibody को थोड़ा सा, ये आज का वीडियो थोड़ा सा आधा घंटा से ऊपर होगा, चूँकि नोट्स बना करके चार पाँच पेज को मैं डील करने जा रहा हूँ और किया भी। तो आप जो है ना इसको पढ़ोगे और थोड़ा सा वीडियो बाबू लेट हो सकता है, सबसे मैं बोलूँगा, लेकिन परेशान मत होना, जितना भी होगा जितना भी बन पाएगा मैं करूँगा। इसके बाद अगर लॉकडाउन टूटा तो मैं आपको जो है ना युद्ध स्तर के अनुसार जो है ना आपका सिलेबस ख़त्म करूँगा और अच्छी तरह से पढ़ाऊँगा, ठीक है। थोड़ा सा आप लोग भी काम चोर मत बनना और थोड़ा सा इसको नोट करना, पढ़ना, क्योंकि नोट करने में आ, परेशानी मुझे हो जाता है कि नोट बना करके हमको पढ़ाने का आदत नहीं है। जो समझते हैं वही करते हैं, जो पढ़ाते हैं बोर्ड पर अपना लैंग्वेज लिखाते हैं, हैं होना तो वही है, पढ़ाना तो वही है। तो थोड़ा सा आप लोग मेहनत करोगे, लिखोगे, और सबको मैंने पढ़ा दिया, आप देख लिए हो पीछे से, ठीक है। तो ये आपका लास्ट रहा। इसके बाद आपका जो है थोड़ा सा बीमारी आपका जो है कोरोना थोड़ा सा ज़्यादा फैल रहा है, तो थोड़ा सा आप लोग घर में रहेंगे और बच के रहेंगे और अच्छी तरह से रहेंगे। और फिर मैं नेक्स्ट वीडियो जो है ना इंग्लिश मीडियम के बाद डालूंगा, थोड़ा सा तीन चार पेज का डालूंगा। और यही होगा कि थोड़ा सा मैं लिख के डालता हूँ तो थोड़ा सा लगता है कि आधा घंटा पौने घंटा का या चालीस मिनट का वीडियो है, लेकिन थोड़ा सा बड़ा तो ज़रूर होता है। तो आप लोग थोड़ा सा पढ़ेंगे, तब तक स्वस्थ रहिए। Good night.